हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले KCC T twenty elite championship की जो मैच है कुवैत वर्सेस कुवैत स्वदेश वर्सेस स्टैक सीसी के बीच, यानी KS vs STA के बीच की। चलिए दोस्तों उस मैच पर अभी क्लिक कर लेते हैं। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे जो क्रिएटर टीम का ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, तो उस, मुझे ऊपर जो my team पर my team पर क्लिक करनी होगी और आपको मैं एक एक टीम एडिट करके दिखाता जाऊँगा कि किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना, और ये सब बातें भी मैं आपको बताऊँगा और कुछ ज़रूर जानकारी भी दूंगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक वीडियो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों पिछले वीडियो जाकर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं, इतने बुरे भी नहीं जा रहे कि आप भरोसा ना कर सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे एक बात बताना काफ़ी ज़रूरी है दोस्तों कि इन दोनों के बीच पहला ही मैच है, तो आपको मतलब थोड़ा सावधानी से टीम बनानी होगी। यहाँ पे सबसे पहले अगर बात करें कीपिंग की तो यू घनी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, तो इनको मैं पहली टीम में ले लूँगा। उसके बाद अगर बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं आर सदर सदर वान सदर वान को मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा। एन सैयद सईद को भी इस टीम में शामिल करूँगा और ए जहीर को शामिल करूँगा। यहाँ पे मैं एन कुलकर्णी को अभी इस टीम में नहीं ले पा रहा हूँ। उसके अलावा भी कोई और भी अगर टीम रह, कोई रहता तो मैं अगली टीम में ज़रूर लेने की पूरी कोशिश करूँगा, ताकि अभी मेरे पास चार ऑलराउंडर रह सके। जैसे कि एम मोनिब को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, एच जड्डू को भी जंडू को भी इस टीम में ले रहा हूँ, एम सुमोन को भी इस टीम में ले रहा हूँ, एन अहमद को इस टीम में ज़रूर लूँगा। इसके अलावा भी और ऑप्शन है हमारे पास, उनको भी मैं अगले टीम में ज़रूर शामिल करने की पूरी कोशिश करूँगा। गेंदबाजी पर यहाँ पे देख सकते हैं वाई पटेल, एन फकर और ए हसीब टू को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तीनों के तीनों अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप तीनों को अगर साथ में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। काफ़ी बढ़िया टीम हमारी बन चुकी है और अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने नेक्स्ट पर क्लिक कर लिया और सैंड रुआन को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, एन सईद को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि आर सैंड रुआन को काफ़ी मतलब ज़्यादा लोगों ने पसंद दिया एज अ कैप्टन, और वाइस कैप्टन एच जंडू को ज़्यादा लोगों ने पसंद दी, लेकिन मैं एन सईद के साथ जाऊँगा एज अ वाइस कैप्टन क्योंकि ये भी अच्छे प्लेयर है। अब हम प्रीव्यू कर लेते हैं टीम का। सबसे पहले यू घनी को मैंने लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं विकेट कीपर में। इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं अभी नहीं जाऊंगा। उसके बाद आर सैंड्रोवान को ले रहा हूँ, ए जहीर को ले रहा हूँ और एन सईद को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन हैं जो आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं एच जड्डू को ले रहा हूँ, उसके बाद एन अहमद को ले रहा हूँ, उसके बाद एम मोनीब को ले रहा हूँ और एम सोमन को भी ले रहा हूँ, सुमन सुमोन को भी ले रहा हूँ। यहाँ पे चार ऑलराउंडर इसीलिए ले रहा हूँ दोस्तों ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके, आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सके। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि ऑलराउंडर बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं और गेंदबाजी भी अच्छी कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे ये डबल पॉइंट दे सकते हैं। तो इसीलिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर मैं पहली टीम में ले रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो एन फ़कर को ले रहा हूँ, एन ए हफीज हफीज हसीब टू को ले रहा हूँ और वाई पटेल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो ये भी तीन गेंदबाज काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। ऑफकोर्स आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, आप इस टीम से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। यानी दोनों लीगों के लिए बेहतर टीम है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। और अगर आप एक ही लीग लगाते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम हम देख लेते हैं किस तरह से हमने बनाई है। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे कीपिंग से ही शुरुआत कर दी हमने, चेंज कर ले करने की। डी जावेद को इस टीम में ले रहा हूँ, यू घनी को इस टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ, क्योंकि हर टीम एक जैसी हो ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों। अगर बात करें बैटिंग की तो एन सईद को फिर से ले रहा हूँ, आर सैंड्रोवान को भी वापस ले रहा हूँ, एन कुलकर्णी को ले रहा हूँ, ए जहीर को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार बल्लेबाज यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। यहाँ पे एक ऑलरेडी चेंज हमने कर लिया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं चार बल्लेबाज हमने ले लिए। उसके वजह से हमारे पास दो ही ऑलराउंडर हम लेने वाले, एन मोनिब और एच जड्डू। इस तरह से दो ही ऑलराउंडर मैं लूँगा और इसकी वजह से हमारे पास चार गेंदबाज रह गए। वाई पटेल है, एन फ़कर है, ए लतीफ़ को भी हम लूँगा लेंगे और एम मोशरफ को भी हम इस टीम में शामिल कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे भी हमारे पास चार गेंदबाज है, चार बैट्समैन है, दो ऑलराउंडर है और एक अच्छा खासा कीपर है। इसके बाद फिर से हमें नेक्स्ट पर क्लिक करनी होगी और देखना होगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अब जाके एच जंडू जो है इनको कैप्टन बनाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं इनको कैप्टन बनाऊंगा। इसका रीज़न भी मैं आपको आगे ज़रूर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करते हैं एन कुलकर्णी को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। देख सकते हैं इनको भी काफ़ी परसेंटेज मिले एज ए कैप्टन या वाइस कैप्टन, जरूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कीपिंग से ही शुरुआत की है, डी जावेद को लिया है चेंजेस करने की, उसके अलावा किसी और कीपर के साथ नहीं जाऊंगा। अगर बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाज है मेरे पास, N Kulkarni, N Saeed, A Zaheer, आर सैंड रोहान को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। अगर बात करें तो दो ऑलराउंडर है मेरे पास, एच जंडू और एस मोनिब, ये भी दोनों काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करें तो ए लतीफ़ को मैं लूँगा, एन फ़कीर को लूँगा, वाई पटेल को लूँगा और एम मोशरफ को भी इस टीम में शामिल करूँगा। तो कुल मिला के देख सकते हैं दोस्तों, दोनों टीमों के मिलकर काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस हमारे पास है, यानी ये टीम काफ़ी ज़्यादा संतुलित लग रही है। तो मुझे लगता है ये टीम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही है आपको, लेकिन इसे आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और ये एक ऐसी टीम बनी है दोस्तों कि आप इस पर एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग दोनों लीग्स भी लगाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, तो भी आप जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहने वाले हैं। अगर बात करें तो इस टीम के कैप्टन के, तो एन जड्डू को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और एन कुलकर्णी को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जैसे कि आपने सबने देखा कि एन जड्डू को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। आप ही देख सकते हैं कि थर्टी परसेंट लोगों ने अगर इनको वाइस कैप्टन बनाया है तो ऐसे ही नहीं बनाएंगे दोस्तों। काफ़ी अच्छा प्लेयर रहने के बाद ही कोई उसे कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकता है। तो मैंने थोड़ा हटके सोचा है, इनको कप्तान बना रहा हूँ दोस्तों। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो काफ़ी लोग हैं जिनको एज अ वाइस कैप्टन ये फ़ायदा कराएंगे, लेकिन आपको एज अ कैप्टन ये ज़्यादा फ़ायदा करा सकते हैं। तो इसी मुँह की वजह से हम ये इस टीम की वजह से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं और आप अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। तो अगर बात करें वाइस कैप्टन भी काफ़ी बढ़िया है हमारे पास, एन कुलकर्णी, ये भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर लेते हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा रख सकते हैं, और एक जड्डू तो ऑलराउंडर है, तो ये तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में हमें पॉइंट देंगे, तो इसीलिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है हमारा ये डिसीजन। चार बैट्समैन, चार गेंदबाज, दो ऑलराउंडर और एक कीपर, काफ़ी बढ़िया टीम है, काफ़ी संतुलित टीम है। फिर से कह दूं कि आप इसे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कहूँगा एक ही लीग लगाते तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में ज़्यादा से ज़्यादा टीमें लगानी चाहिए। बात करते हैं तीसरी और आखिरी टीम की, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सबसे पहले कीपिंग की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों कीपर को ले लिया, यू घनी और डी जावेद। तो यहाँ पे इसीलिए इन दोनों को ले रहा हूँ दोस्तों, ताकि अगर ये दोनों अच्छा परफॉर्मेंस करें तो हमारे इस टीम को फ़ायदा हो। अगर बैटिंग की बात करें तो आर सैंड रोहान को ले रहा हूँ, उसके बाद एन सईद को ले रहा हूँ और यहाँ पे एम डी धिलहन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है, हालांकि काफ़ी कम लोग हैं इन्होंने इनको लेने वाले, लेकिन दोस्तों एक आध टीम में ज़रूर ले सकते हैं, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं आपको। अगर ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पे फिर से तीन ऑलराउंडर ले रहा हूँ, एम मोनिब को तो ले ही रहा हूँ, एन जड्डू को भी ले रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे एम सुमन को इस टीम में मैं वापस ले रहा हूँ। अगर आप चाहे तो यहाँ पे सुमन की जगह पे यहाँ पे ए सिल्वा को ले सकते हैं। चले दोस्तों अभी इसी तरह से रखते हैं, सिल्वा को हम इस टीम में ले लेते हैं। लेकिन गेंदबाजी की बात करें तो मैं यहाँ पे वाई पटेल और एन फकर दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ, लेकिन हम यहाँ पे ए हसीब टू को तो ले रहा हूँ, ए लतीफ़ को ले रहा हूँ और एम मुशरफ को ले रहा हूँ। तो ये थोड़े हटके गेंदबाज लिए दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वाई पटेल और एन फकर को लिया है, लेकिन मैं इनको मतलब छोड़ के ये दो गेंदबाज ले रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। अभी फ़िलहाल नेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे यू घनी को मैं इस टीम का वो कैप्टन बना रहा हूँ, तो वही वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एस मोनीब को। जी हाँ दोस्तों, मुझे पता है काफ़ी ज़्यादा कम लोगों ने इनको पर दाव लगाया एज कैप्टन और वाइस कैप्टन, लेकिन थोड़ा रिस्क तो लेना पड़ेगा दोस्तों। पहले टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि आपने आ, मैंने यहाँ पर दोनों कीपर को ले लिया है, यू घनी और डी जावेद, दोनों के दोनों अगर कीपर खेलते हैं। दोस्तों पहली टीम में मैंने यू घनी को लिया है, वो अच्छा खेलते हैं तो उस टीम को फ़ायदा होगा। दूसरी टीम में मैंने डी जावेद को लिया है, वो अच्छा खेलते हैं तो उस टीम को फ़ायदा होगा। और सोचिए अगर दोनों साथ में अच्छा खेल देते हैं तो इस टीम को फ़ायदा होगा, यानी तीनों टीमों में हमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। अगर बैटिंग की बात करें तो एस आर सैंड्रवान को तो लूँगा ही, उसके बाद एन सईद को भी ले रहा हूँ और एम ढिलान को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों और अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, तो आप इनको एक आध टीम में ज़रूर रखिएगा, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। अगर बात करें तो एक जड्डू को लिया है, एम एम एस मोनीब को ले रहा हूँ और इस बार ए सिल्वा को ले रहा हूँ। ये भी अच्छे प्लेयर है दोस्तों और अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको पॉइंट दिला सकते हैं, तो इसीलिए इनको भी मैं एक टीम में ज़रूर रखूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो ए हसीब टू है, उसके बाद ए लतीफ़ है और एम मोशरफ को लिया है। दोस्तों ये टीम काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, मैं ये नहीं कहूँगा कि ये बिल्कुल भी रिस्की नहीं है, ये टीम काफ़ी ज़्यादा रिस्की है। लेकिन दोस्तों जहाँ पे रिस्क आप लेंगे ना तो आप ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस भी उतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हाँ, पिटने के टीम के पिटने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, लेकिन दोस्तों जीतने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हालांकि मैं कहूँगा कि इस टीम को आप सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, इस टीम को स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रिस्क लिए है। एम डिलॉन को लिया है, अच्छे प्लेयर है, लेकिन अगर परफॉर्मेंस करते हैं नहीं करते पता नहीं। ए सिल्वा को लिया है, जिनको भी काफ़ी कम लोगों ने लिया है। यहाँ पे मैंने दो अच्छे गेंदबाज को छोड़ के ए लतीफ़ और मुशर्रफ को साथ में लिया है। दोस्तों अगर ये चारों दाव अगर सही पड़ जाते हैं तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए मैंने थोड़ा रिस्क ज़रूर लिया, मैं नहीं कहूँगा कि रिस्क नहीं है, पीट भी सकती है ये टीम, लेकिन दोस्तों अगर चल जाती है तो ये टीम आपको ग्रैंड लीग जीतने से नहीं रोक सकते। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो यू गनी को कैप्टन और एम मोनीब को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोस्तों देखा है आपने पाँच परसेंट के आसपास ही इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया लोगों ने, लेकिन अगर हम इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं और ये सच में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो ये भी आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। तो इसीलिए थोड़ी अलग और हटके टीम बनाई है दोस्तों, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। मुझे एक ही मत, मैं एक ही सोचता हूँ कि आपको ग्रैंड लीग मुझे जितानी है, तो इसीलिए दो टीम मैंने सेफ दी है इस बार और एक टीम थोड़ी रिस्की है जिसे आपको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, जो यही टीम है और उसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं करना है। और अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है तो ये थोड़ा रिस्क तो लेना ही होगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों बेस्ट है दोस्तों, और साथ ही साथ दोनों डबल पॉइंट दे सकते हैं। यू गनी भी कीपर है दोस्तों। तो यहाँ पे बैटिंग के साथ साथ कैचिंग, स्टंपिंग या रनआउट के एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे और कभी-कभी ये आठ आठ पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित हो जा सकते हैं। वही एन मोनिब भी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। तो कुल मिला के अच्छी टीम बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, माफ़ कीजिएगा, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों मैं टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी रिस्की मैच है दोस्तों, दोनों टीमों का फर्स्ट मैच है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है चेंजेस रहने के, तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। वहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, यानी प्लेइंग इलेवन में कौन शामिल नहीं है और उसकी जगह पे आपको किसको लेना चाहिए, ये सब बातें मैं आपको बता देता हूँ। और साथ ही साथ कुछ और अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ, तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है आपके लिए, तो इसीलिए ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो और मेरी तीनों टीमें काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इससे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।